नमस्कार, मैं ममता एक बार फिर से आप सभी का स्वागत अपने इस YouTube चैनल पे करती हूँ और आज का हमारा टॉपिक है आपातकालीन शक्तियाँ। तो आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगी कि अब तक कितनी बार आपातकाल लग चुका है, पहली बार राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लगा और आपातकाल के दौरान कौन से मौलिक अधिकार हैं जो हमसे नहीं छीने जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आपातकालीन शक्तियाँ जो अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ के अंतर्गत आता है। इस अनुच्छेदों में कहा गया है कि राष्ट्रपति को पूरी पावर है कि वो आपातकाल जारी कर सकता है और अगर देश में ये तीन तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं तो तुरंत आपातकाल की घोषणा हो सकती है। तो पहली प्रॉब्लम है बाहरी आक्रमण, यानी दूसरे देश से जो हमारा देश में आक्रमण करे। दूसरा है युद्ध, यानी कोई दूसरा देश हमें युद्ध के लिए मजबूर करे। और तीसरा है सशस्त्र विद्रोह, यानी आंतरिक अशांति। इन तीनों प्रॉब्लम्स आने पर आपातकाल जारी रख सकता है अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत। और सबसे ज़्यादा बार यूज़ हुआ है बाहरी आक्रमण का, जिसके कारण हमारे देश में आपातकाल लगा है। तो आगे देखते हैं कि कब कब आपातकाल लगा है। तो आपातकाल पहला राष्ट्रीय आपातकाल लगा है उन्नीस सौ बासठ में चीनी आक्रमण के कारण, जो उन्नीस सौ अड़सठ तक चला। और जो उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान के साथ हमारा युद्ध हुआ था तो उस समय आपातकाल लगाने की आवश्यकता इसलिए नहीं पड़ी क्योंकि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे कि उन्नीस सौ बासठ से ऑलरेडी आपातकाल लग चुका था। तो बीच में ही पाकिस्तान से युद्ध हुआ, तो इस कारण आपातकाल लगाने की जरूरत नहीं पड़ी। दूसरा राष्ट्रीय आपातकाल लगा हमारा उन्नीस सौ इकहत्तर से पाकिस्तान के आक्रमण के कारण, जो उन्नीस सौ सतहत्तर तक चला। और तीसरा राष्ट्रीय आपातकाल लगा हमारा उन्नीस सौ पिचहत्तर से उन्नीस सौ नवासी तक, जो आंतरिक अशांति के कारण लगाया गया। तो देखते हैं जब ये आपातकाल का यूज़ हुआ तो उस समय देश के राष्ट्रपति कौन थे। तो जब पहली बार आपातकाल का यूज़ हुआ तो उस समय देश के बहुत बड़े आदमी थे, जिनकी याद में हम आज भी क्या करते हैं, टीचर डे मनाते हैं। और इनको सबसे बड़ा सम्मान भारत रत्न उन्नीस सौ चौवन में नवाजा गया था। ये थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। जब पहला राष्ट्रीय आपातकाल लगा तो ये क्या थे, देश को संभाल रहे थे। दूसरी बार जब राष्ट्रीय आपातकाल लगा तो वीवी गिरी राष्ट्रपति का कार्यभार संभाल रहे थे और पहले कार्यवाहक के रूप में काम कर रहे थे, क्योंकि जो तीसरे नंबर के राष्ट्रपति थे डॉक्टर जाकिर हुसैन, वो अपने कार्यकाल में क्या हो गए, एक्सपायर हो गए। इस कारण से वीवी गिरी को ये कार्यभार संभालना पड़ा।
आगे देखते हैं, तीसरी बार जब राष्ट्रीय आपातकाल लगा 1975 में, तो उस समय राष्ट्रपति थे फखरुद्दीन अली अहमद, और ये भी क्या थे, अपने ही कार्यकाल में एक्सपायर हो गए थे। आशा करती हूँ ये समझ में आ गया होगा। समय सीमा और होता है तो क्या होगा, तो जिस दिन से तीन सौ बावन का यूज़ यानी आपातकाल का यूज़ होगा, उस दिन से लेकर एक माह के अंदर अंदर इसको दोनों सदनों से परमिशन लेना ज़रूरी है, यानी लोकसभा और राज्यसभा से इसकी परमिशन लेना ज़रूरी है, तब यह आपातकाल क्या होगा, छः महीने के लिए लग जाएगा। और अगर परमिशन नहीं मिली तो आपातकाल नहीं लगेगा, इसमें किसी भी तीसरे के आने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। छः महीने बाद अगर स्थिति में सुधार आ जाता है तो यह आपातकाल छः महीने के बाद बंद हो जाएगा, लेकिन अगर स्थिति में सुधार नहीं आएगा फिर से वही एक महीने के अंदर अंदर लोकसभा और राज्यसभा से परमिशन लेने के बाद ही आपातकाल लगेगा, और ऐसा करते करते आपातकाल अनंत काल तक भी बढ़ाया जा सकता है। और आर्टिकल्स के लिए कहा गया है कि अगर आपातकाल लगता है तो कुछ टाइम के लिए राष्ट्रपति को ये पावर दी गई है कि वो सारे मौलिक अधिकार छीन सकता है, लेकिन आर्टिकल 20 और 21 को छोड़कर। 20 और 21 आप लोगों ने मौलिक अधिकारों में पढ़ा ही होगा कि 20 हमारा दोष सिद्धि से संबंधित है, यानी अगर किसी व्यक्ति का दोष सिद्ध नहीं होता है तो उसको सजा नहीं मिलेगी, और 21 है हमारा व्यक्तिगत स्वतंत्रता। इसी के साथ अगर आंतरिक अशांति यानी सशस्त्र विद्रोह होता है, उसके कारण आपातकाल लगता है, तो जो आर्टिकल 19 है ये भी छीन लिया गया था, लेकिन अब आर्टिकल 19 नहीं छीना जाएगा। सशस्त्र विद्रोह के दौरान अगर आपातकाल लगता है तो इनकी क्या है, पूरी आज़ादी मिलेगी। 20, 21 और 19 जो प्रेस से संबंधित है इसकी पूरी आज़ादी मिलेगी, प्रेस कुछ भी छाप सकती है, ये बंद नहीं होगा। तो 356 देख लेते हैं, राष्ट्रपति शासन के नाम से इसको जाना जाता है और अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राज्य में संविधान तंत्र के विफल हो जाने पर राज्य सरकार को अपने नियंत्रण में ले सकता है। इसको हम राज्य आपातकाल, संवैधानिक आपातकाल और राष्ट्रपति शासन भी कहते हैं। इसी के साथ इसमें जो 29 स्टेट हैं उनको हर 15-15 दिन में राज्यपाल को ये सारी रिपोर्ट गृह मंत्री को भेजनी होती है और इसका ब्यौरा देकर अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन लग सकता है। आगे देखते हैं कि 356 का प्रयोग कहाँ हुआ है, तो 1950 से लेकर अब तक 125 बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है, कहीं पर एक बार तो कहीं पर दो बार। और सबसे पहले राष्ट्रपति शासन 1951 में पंजाब में लगा था और तिरपन में ईस्ट पंजाब स्टेट यूनियन में लगा, और ये राज्य क्या है, अब पंजाब राज्य में मिल गया है। आशा करती हूँ ये सारी चीज़ें समझ में आ गया होगा। तो नई वीडियो के साथ मैं फिर मिलूंगी, इसके साथ बुक उठाकर भी ज़रूर देखें ताकि कॉन्सेप्ट आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए। तब तक के लिए धन्यवाद।